Good afternoon students. तो आज पॉल साइंस में जो चैप्टर चालू होने वाला है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है, बड़ा इंटरेस्टिंग भी है। उसका नाम है Fundamental Rights। आपके Fundamental Rights जो आपका कॉन्स्टिट्यूशन पार्ट थ्री में एन्यूमरेट करता है, ठीक है। ध्यान रखिए, मैंने शब्द का इस्तेमाल किया है पार्ट थ्री में एन्यूमरेट करता है, ठीक है, part three of the constitution, ठीक है। Articles are 12 to 35, articles are 12 to 35, ठीक है। अब फंडामेंटल राइट पढ़ने के पहले कुछ चीजें समझते हैं। फंडामेंटल राइट दुनिया के हर कॉन्स्टिट्यूशन, हर अच्छे कॉन्स्टिट्यूशन में, हर डेमोक्रेटिक कॉन्स्टिट्यूशन में फंडामेंटल राइट के प्रोविजंस हमेशा मिलते हैं। हमने फंडामेंटल राइट के जो प्रोविजन अपने कॉन्स्टिट्यूशन में उठाए हैं वो इंस्पायर्ड हैं यूनाइटेड स्टेट्स के कॉन्स्टिट्यूशन के बिल ऑफ राइट्स से, ठीक है। यूनाइटेड स्टेट्स के कॉन्स्टिट्यूशन के बिल ऑफ राइट्स से हमने अपने फंडामेंटल राइट्स उठाए हैं। मतलब हमने वहां से नहीं उठाए हैं, हम इंस्पायर हुए हैं उससे, ठीक है, क्योंकि यूएस कॉन्स्टिट्यूशन सबसे पहला मॉडर्न रिटन कॉन्स्टिट्यूशन था और उसमें बिल ऑफ राइट्स अच्छे से एन्यूमरेट किए गए थे कि सबके पास राइट्स कौन-कौन से हैं। तो सबसे पहली चीज, first things first, fundamental rights देखते हैं पहले हमारे पास कौन-कौन से हैं, वो कब एप्लीकेबल हैं, ठीक है। देखो सबसे पहले आर्टिकल 12 और आर्टिकल 13 फंडामेंटल राइट्स नहीं है, ठीक है। आर्टिकल 12 और आर्टिकल 13 फंडामेंटल राइट्स नहीं है। आर्टिकल 12 क्या करता है? Article 12 gives the definition of state, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। डेफिनेशन ऑफ स्टेट देता है आर्टिकल 12। अब स्टेट को डिफाइन करना जरूरी क्यों है फंडामेंटल राइट्स वाले चैप्टर में? क्योंकि एक बात याद रखिए, fundamental rights are generally given against the state. मेरी स्टेटमेंट को फिर से सुनिए, fundamental rights are given generally against the state, ठीक है। कहने का यह मतलब है कि जो इंडिविजुअल के फंडामेंटल राइट हैं, आपके मेरे, वो फंडामेंटल राइट्स किसके खिलाफ दिए जाते हैं? स्टेट के खिलाफ दिए जाते हैं। खिलाफ देने का यह मतलब है कि नेगेटिव इंजंक्शन है वो। क्या है बोलिए? नेगेटिव इंजंक्शन है, ठीक है। नेगेटिव इंजंक्शन बोले तो मैं आपको एग्जांपल के थ्रू समझाता हूं।
देखिए आर्टिकल 15 कहता है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का, आर्टिकल 15 कहता है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का that the state shall not discriminate on the grounds of religion, race, caste, sex और प्लेस ऑफ बर्थ। क्या कहा आर्टिकल 15 ने? आर्टिकल 15 ने कहा that the state shall not discriminate only on the grounds of religion, race, caste, religion, race, caste, sex, place of birth, R R C S P. तो ये नेगेटिव इंजंक्शन ही तो है, नेगेटिवली ही तो रिटर्न है। The state shall not, state ये नहीं करेगा। कौन नहीं करेगा? स्टेट नहीं करेगा। तो स्टेट के खिलाफ ही तो दिया गया है। मतलब कल को अगर स्टेट जो है, जो हमारी यूनियन गवर्नमेंट है, अगर वो कोई ऐसा लॉ बनाए कि एक कोई यूनिवर्सिटी है उसमें किसी कास्ट के लोग नहीं पढ़ सकते, कोई कास्ट सोच लीजिए, उस कास्ट के लोग नहीं पढ़ सकते, क्या कभी बना सकता है लॉ ऐसा? नहीं बना सकता स्टेट। क्यों नहीं बना सकता? क्योंकि आर्टिकल 15 क्लियरली कहता है कि state shall not discriminate, state भेदभाव नहीं करेगा। किन ग्राउंड्स पे? रिलीजन, रेस, कास्ट, सेक्स और प्लेस ऑफ बर्थ। तो ये क्या है? ये एक नेगेटिव इंजंक्शन है, ठीक है। तो इसीलिए आर्टिकल 12 में स्टेट को पहले डिफाइन करना बहुत जरूरी है कि स्टेट कौन है, ठीक है, स्टेट किसको कहेंगे, ठीक है। तो स्टेट किसको किसको कहेंगे? स्टेट किसको किसको कहेंगे? स्टेट कहेंगे government and parliament of India. पहला तो स्टेट हो गया क्या? Government and parliament of India. दूसरा क्या हो गया? Government and state legislatures and legislatures of state, ठीक है। तीसरा क्या हो गया? लोकल अथॉरिटीज। लोकल अथॉरिटीज में क्या क्या आ गया? म्युनिसिपैलिटी, पंचायत, ठीक है, एटसेट्रा एटसेट्रा। चौथा क्या हो गया? अदर अथॉरिटीज। अब अदर अथॉरिटीज को लेके वैसे तो कॉन्स्टिट्यूशन में बहुत लंबी बहस रही कि इन अदर अथॉरिटीज में कौन-कौन आएगा। आप समझ लीजिए कोई भी ऐसी बॉडी है जिसको गवर्नमेंट ने ही बनाया है बाय लॉ, तो वो भी स्टेट होगी अदर अथॉरिटीज के अंदर। फॉर एग्जांपल एलआईसी, एलआईसी इंश्योरेंस की कंपनी है और सरकारी कंपनी है, सरकार ने खुद बनाई है एलआईसी एक्ट के थ्रू, तो वो भी स्टेट में आ जाएगी। मतलब स्टेट की डेफिनेशन में एलआईसी भी आ जाएगी, मतलब एलआईसी के ऊपर भी Fundamental Rights लगेंगे अगर वो छीनता है तो। तो ये आ गया डेफिनेशन ऑफ स्टेट, ठीक है।
स्टेट को डिफाइन करना बड़ा जरूरी है। अच्छा, क्योंकि स्टेट के खिलाफ तो मिल रहे हैं फंडामेंटल राइट, प्राइवेट बॉडीज के खिलाफ नहीं होते हैं फंडामेंटल राइट, ये समझ लीजिए। किसी का प्राइवेट घर है मान लीजिए, और उसने कह दिया कि मेरे घर में फलाने रिलीजन का आदमी नहीं आएगा, तो कोई दिक्कत नहीं है, आप उसको फोर्स नहीं कर सकते कि तुम क्यों नहीं घुसने दे रहे हो अपने घर में, वो प्राइवेट आदमी है। सरकार के खिलाफ मिलता है फंडामेंटल राइट। आर्टिकल 13 कहता है laws inconsistent with part 3, ठीक है, लॉज अगर इनकंसिस्टेंट है पार्ट 3 के साथ, और पार्ट 3 क्या है फंडामेंटल राइट, अगर कोई ऐसा लॉ बनाती है सरकार जो कि पार्ट 3 के हिसाब से सही नहीं है, कहने का मतलब यह है मान लीजिए कोई सरकार ऐसा कानून बनाती है, ऐसा कोई लॉ बनाती है, ऐसा कोई लॉ एनफोर्स करती है, एनैक्ट करती है जो कि आपका कोई फंडामेंटल राइट डैमेज कर रहा हो, आपका कोई राइट है उसको छीन रहा हो, उसको डैमेज कर रहा हो, तो वो नहीं कर सकती है। आर्टिकल 13 ये कहता है। और आर्टिकल 13 लॉ की डेफिनेशन भी देता है कि लॉ क्या है, ठीक है। तो लॉ में सब कुछ आ गया, एक्ट आ गया, ऑर्डर आ गया, ठीक है, कस्टम भी आ गया। याद रखिए कस्टम रिटर्न नहीं होता है, लेकिन कस्टम भी लॉ होता है, ठीक है, कस्टमरी लॉ कहते हैं उसे। आपने पढ़ा भी है कॉन्स्टिट्यूशन वाले चैप्टर में कि कस्टम को भी लॉ माना जा सकता है, ठीक है। कस्टम रिटर्न नहीं होते हैं, बट चूँकि प्रैक्टिस में है बहुत टाइम से तो कोई दिक्कत नहीं, उनको भी लॉ मान लेते हैं। ऑर्डिनेंस, रूल, बाई लॉ, ये सब आ गए इसमें। बाई लॉ मतलब जैसे सोसाइटी वगैरह में लॉ नहीं होते हैं कि कोई अपार्टमेंट सोसाइटी है उसके कुछ लॉज हैं तो उसको बाई लॉज कहते हैं। तो ये हो गया आपका आर्टिकल 13। तो आर्टिकल 12 और आर्टिकल 13 फंडामेंटल राइट नहीं है, ठीक है। अभी चालू करते हैं क्या, अब चालू करते हैं फंडामेंटल राइट। फंडामेंटल राइट चालू होते हैं राइट टू इक्वालिटी से। सबसे पहले क्या आता है, right to equality. Right to equality में सबसे पहले आता है वन ए में करके लिखूँगा, ठीक है, ये है 14 से 18, याद रखिएगा 14 से 18। वन ए में क्या आएगा, राइट टू इक्वालिटी का बेसिक एकदम, ठीक है, article 14। The state shall not deny equality before law और इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ। एक बात याद रखिए, आर्टिकल 14 क्या कहता है, देखिए मैं आपको कॉन्स्टिट्यूशन से ही दिखाता हूँ सीधा।
हम्म, हम्म, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, ठीक है। हम्म, ये है आपका कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक है, ये है आपका कॉन्स्टिट्यूशन। अब इसमें इधर देखिए, right to equality, right to equality article 14 का सबसे राइट टू इक्वालिटी वैसे तो 14 से 18 तक है, बट जो 14 वाला आर्टिकल है उसका टाइटल ही क्या है, equality before law. The state shall not deny to any person equality before law और the equal protection of the laws within the territory of India. यानी कि किसी भी पर्सन के साथ किसी तरीके का भेदभाव नहीं किया जाएगा और लॉ के सामने सब बराबर होंगे और लॉ सबको इक्वली प्रोटेक्ट करेगा। सुनिए, दो बातें हैं इसमें, इक्वालिटी बिफोर लॉ और इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ, ठीक है। कौन सी दो बातें हैं? Equality before law, equality article 14 में दो टाइप की, बिफोर लॉ और इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉज, ठीक है। अब देखिए, इसका मतलब होता है कि लॉ के सामने सब बराबर हैं, ठीक है, कि लॉ के सामने सब बराबर हैं। ये लिया गया है यूके से, ये नेगेटिव तरीके का है थोड़ा, ये किसी भी तरीके की स्पेशल प्रिविलेज को मना करता है, निगेट करता है, क्योंकि कोई स्पेशल नहीं है, लॉ के सामने सब बराबर है। ये यूएस से लिया गया है ये वाला part, equal protection of law, और ये थोड़ा पॉजिटिव तरीके का है, पॉजिटिव क्यों? क्योंकि क्या कह रहा है ये? Equal protection of law, law सबको इक्वली प्रोटेक्ट करेगा, तो लॉ के सामने सब बराबर हैं, इक्वालिटी बिफोर लॉ, और लॉ सबको इक्वली प्रोटेक्ट करेगा, इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ। ये दोनों किसमें है? आर्टिकल 14 में। बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं अब, ठीक है। अगला क्या है? आर्टिकल 15। अब देखिए आर्टिकल 15 मैंने आपको अभी बताया, the state shall not discriminate only on the grounds of religion, race, caste, sex और प्लेस ऑफ बर्थ। ठीक है, पाँच ग्राउंड पे स्टेट भेदभाव नहीं करेगा आपके साथ, ठीक है। लेकिन इसी में, इसी में, इसी में एक चीज भी ऐड कर दी गई। देखिए ये तो लिख दिया कि the state shall not discriminate against any citizen on that ground, ठीक है। अब इसका फिफ्टींथ का थर्ड क्लॉज देखिए, अरे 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 देखिए जो आर्टिकल 15 है उसका 13 क्लॉज कहता है, थर्टींथ क्लॉज कहता है, आर्टिकल 15 का थर्टींथ, आर्टिकल 15 का थर्ड क्लॉज कहता है कि देखो डिस्क्रिमिनेट तो नहीं करेगा स्टेट उन पाँच ग्राउंड्स पे, लेकिन women and children, women and children के लिए स्पेशल लॉ बना सकता है, ठीक है। तो एक तरीके का डिस्क्रिमिनेशन तो ये भी है, लेकिन ये पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन है, अच्छा डिस्क्रिमिनेशन है। जैसे आपको मालूम है कि अभी मैंने कहा कि इन पाँच ग्राउंड्स पर डिस्क्रिमिनेशन नहीं हो सकता है, आपके दिमाग में क्वेश्चन आ सकता है कि सर रिजर्वेशन तो देते हैं हम लोग इंडिया में, देते हैं, किस ग्राउंड पे देते हैं? कास्ट के ग्राउंड पे देते हैं। तो क्या सर वो डिस्क्रिमिनेशन नहीं हुआ कि आप किसी एक कास्ट के आदमी को सीट्स उसके लिए आप फिक्स कर रहे हो, उसके लिए क्राइटेरिया थोड़ा कम कर रहे हो? हाँ हुआ वो डिस्क्रिमिनेशन, लेकिन वो पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन हुआ। एक डिस्क्रिमिनेशन नेगेटिव हो सकता है। नेगेटिव डिस्क्रिमिनेशन क्या कहता है कि किसी को डेट्रीमेंट देने के लिए, किसी को, किसी को डेट्रीमेंट देने के लिए, किसी को नुकसान पहुँचाने के लिए डिस्क्रिमिनेशन किया जाए। और एक डिस्क्रिमिनेशन हो सकता है जो किसी को, जो पहले से ऐसा ग्रुप है जिसके ऊपर काफी सोसाइटल प्रेशर रहा है, वो आगे नहीं बढ़ पाया है, उसको आगे बढ़ाने के लिए हम दे सकते हैं क्या, स्पेशल प्रोटेक्शन या स्पेशल कोई लॉ उसके लिए हम बना सकते हैं, ठीक है।
तो लोड हो जाने देते हैं, तब तक मेरी बात सुनिए। आर्टिकल 14 से आर्टिकल 18 तक क्या है? Right to equality. आर्टिकल 14 क्या है? राइट टू इक्वालिटी का basic principle, equality before law. The state shall not deny to any person, any citizen नहीं कहा है, the state shall not deny to any person, कोई भी, अगर वो सिटीजन नहीं भी है इंडिया का तब भी the state shall not deny to any person equality before law और इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ। किसी भी व्यक्ति को डिनाई नहीं किया जाएगा equality before law and equal protection of law. फिर हम आए 15 पे, 15 पे हमने देखा कि स्टेट क्या नहीं कर सकता, डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकता 5 ग्राउंड पे, लेकिन 15(3 उसका एग्जाम एक्सेप्शन देता है, 15(3 उसका एक्सेप्शन देता है और क्या कहता है, सिंपली ये कहता है कि वुमेन एंड चिल्ड्रन के लिए हम स्पेशल लॉ बना सकते हैं। देखिए ये देखिए, nothing in this section, nothing in this section, nothing in this article shall prevent the state from making any special provision for women and children. Women and children के लिए स्पेशल लॉ बनाने से ये आर्टिकल नहीं रोकता है। 15(4 देखिए, nothing in this section, in this article or in clause 2 of article 29 shall prevent the state from making any special provisions for the advancement of any socially or educationally backward classes of citizens or for scheduled caste and scheduled tribes. सुनिए, आर्टिकल पंद्रह तीन, पंद्रह तीन ने किसके लिए स्पेशल लॉ, स्पेशल लॉ बनाने के लिए एम्पावर किया? वुमेन एंड चिल्ड्रन के लिए। 15(4 ने किसके लिए स्पेशल लॉ बनाने के लिए एम्पावर किया? Socially and educationally backward caste classes, यानी कि एसईबीसी लिख सकते हैं, socially and educationally backward classes, scheduled caste and scheduled tribes के लिए भी स्टेट स्पेशल लॉ बना सकता है, स्पेशल प्रोविजन बना सकता है उनके एडवांसमेंट के लिए। 15(5 क्या कहता है? Nothing in this article shall prevent the state from making any SEBC और शेड्यूल्ड कास्ट और scheduled tribe in so far as such provisions relate, in so far as such special provision relate to their admission to educational institution including private educational institution. देखिए 15(4 और 15(5 दोनों ये कहते हैं कि जो socially and educationally backward classes हैं, जो शेड्यूल्ड कास्ट है और जो शेड्यूल्ड ट्राइब है, उनके एडवांसमेंट के लिए, उनको बढ़ाने के लिए स्पेशल लॉ बनाया जा सकता है। ठीक है, आर्टिकल 15(6 क्या कहता है? 15(6 आपको मालूम है, EWS, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन, ये अभी ऐड किया गया है रिसेंट में। ठीक है, 103rd अमेंडमेंट से, 103rd अमेंडमेंट से ईडब्ल्यूएस वाला भी ऐड किया गया है। तो मतलब अगर कोई इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन है, कोई पैसे से कमजोर आदमी है, तो उसके लिए भी स्पेशल लॉ बनाए जा सकते हैं। ठीक है, तो पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन अलाउ किया है। ठीक है, फिर इसी का तो राइट टू इक्वालिटी में अभी तक हमने क्या क्या देखा? हमने पहले देखा आर्टिकल 14 जो कि बेसिक है, ठीक है, इक्वालिटी बिफोर लॉ है इसका नाम, ठीक है, सेक्शन का ही नाम है इक्वालिटी बिफोर लॉ, लॉ के सामने सब बराबर, ठीक है। पंद्रह पा-, पंद्रह क्या कहता है? शैल नॉट डिस्क्रिमिनेट, ऐसे याद रखिए, the state shall not discriminate. लेकिन इसी में इसके एक्सेप्शन भी हैं, पंद्रह तीन चार पांच, ठीक है, पंद्रह तीन चार पांच और छह ई डब्ल्यू एस, तो तीन चार पांच छह उसके एक्सेप्शन है। अब छह देखते हैं, ठीक है, अ, अ, सिक्सटींथ देखते हैं, सॉरी, ठीक है, सिक्सटींथ भी वही बात कहता है कि स्टेट डिस्क्रिमिनेट नहीं करेगा, लेकिन वो थोड़ा स्पेसिफिक है। सिक्सटीन भी यही कहता है in matters of public employment, in matters of public employment, ठीक है, सरकारी नौकरी में भी, सरकार नौकरी देने में भी किसी तरीके का डिस्क्रिमिनेशन नहीं करेगी, ये कहता है आर्टिकल 16, ठीक है। इसमें भी एक्सेप्शंस हैं वही वाले कि अगर कोई सोशली एजुकेशनली बैकवर्ड क्लास है, शेड्यूल्ड ट्राइब है, शेड्यूल्ड कास्ट है, उसके लिए रिजर्वेशन सिस्टम किया जा सकता है, या ईडब्ल्यूएस है उसके लिए रिजर्वेशन सिस्टम दिया जा सकता है पब्लिक एम्प्लॉयमेंट में, पब्लिक एम्प्लॉयमेंट मतलब सरकारी नौकरी में। लेकिन, लेकिन क्या नहीं किया जा सकता? डिस्क्रिमिनेट नहीं किया जा सकता। पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन अलाउड है, नेगेटिव वाला नहीं अलाउड है, ठीक है। 17 और 18 देखते हैं फिर। 17 क्या कहता है? बड़ा सिंपल है, अबॉलिशन ऑफ अनटचेबिलिटी, पहले भी बताया है मैंने। हमारे देश में एक बड़ी खराब रीति चली काफी टाइम तक, जिसको कहते हैं अनटचेबिलिटी, ठीक है। तो अनटचेबिलिटी को भी डिक्रिमिनलाइज किया और मना किया। ये देखिए, शब्दों को पढ़िए कॉन्स्टिट्यूशन के, ठीक है, याद रहेगा इसलिए कर रहा हूं ये, वरना कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ना कोई जरूरी नहीं है पॉल साइंस में, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन ही तो पढ़ाया जा रहा है आपको at the end of the day, ठीक है। तो थोड़ा सा अगर ये भी देखे रहेंगे तो कोई ऐसा नुकसान नहीं होगा आपको, ठीक है, और शायद और बेहतर याद ही रहे आपको, ठीक है। Abolition of untouchability, untouchability is abolished and its practice in any form is forbidden. The enforcement of any disability arising out of untouchability shall be an offense punishable in accordance with law. Article 17 abolish करता है अनटचेबिलिटी को, छुआछूत को, और कहता है कि अगर कोई इसे प्रैक्टिस करता है तो उसे पनिशेबल किया जाएगा किसी न किसी लॉ के अंदर। तो भाई ठीक है, लॉ तो बनाया गया।
ठीक है, scheduled caste prevention of atrocities act बनाया गया पार्लियामेंट के द्वारा इन्हीं सब चीजों को मना करने के लिए। शेड्यूल्ड कास्ट के ऊपर अगर आप वायलेंस करते हैं, कास्ट बेस्ड वायलेंस करते हैं किसी तरीके का, तो पनिशेबल है, एक्स्ट्रा पनिशेबल है, बल्कि काफी स्ट्रिक्ट है वो लॉ। ठीक है, तो ये भी तो इक्वालिटी का ही एक प्रिंसिपल हुआ ना। मैंने क्या कहा, 14 से 18 तक क्या चल रही है, इक्वालिटी, तो ये भी तो इक्वालिटी के लिए ही है, इक्वालिटी के लिए ही तो है ये भी। 17 18 देखिए, ये भी मैंने पहले बताया है, abolition of title, sir, lord, ma'am, ये मतलब लॉर्ड और ये सब नाम आप नहीं इस्तेमाल कर सकते। अगर आप करते हैं, टाइटल एक्सेप्ट करते हैं तो गलत माना जाएगा वो। No citizen of India shall accept any title from any foreign state. बाहर के किसी स्टेट से इंग्लैंड में गए आप, इंग्लैंड की क्वीन ने आपको नाइटहुड दे दिया, आपके नाम के सामने सर लगा दिया, इंडिया में नहीं माना जाएगा वो, इंडिया में नहीं माना जाएगा। लेकिन अगर कोई एजुकेशनल टाइटल है, कोई no title not being a military और एकेडमिक डिस्टिंक्शन, कोई एकेडमिक डिस्टिंक्शन है, इंजीनियर है, डॉक्टर है, वो लगा सकते हैं अपने नाम के सामने, मिलिट्री में किसी हाई रैंक के हैं वो लगा सकते हैं अपने नाम के सामने। लेकिन टाइटल से यहाँ क्या मीनिंग है, वो वाले टाइटल लॉर्ड और वो सब जो इंग्लैंड में लगाते हैं लोग अपने नाम के सामने। ठीक है, तो यहाँ पर 14 से 18 तक हमने क्या देखा, 14 से 18 तक हमने देख ली अच्छे से, 14 से 18 तक हमने अच्छे से देख ली इक्वालिटी। अब हम देखेंगे फ्रीडम्स, राइट टू फ्रीडम्स। सबसे पहले तो इसमें आर्टिकल 19 आता है, बड़ा जरूरी। अच्छा, अब एक बात याद रखने वाली है, आर्टिकल 19 केवल सिटीजन्स के लिए है, ओनली फॉर सिटीजन्स। ठीक है, किसी बाहर के आदमी के लिए नहीं है। ठीक है, जैसे 14 जो था आर्टिकल 14, वो एनी पर्सन के लिए था, चाहे आप फॉरेनर हो चाहे आप इंडियन हो, इंडिया के अंदर इक्वालिटी बिफोर लॉ दी जाएगी। लेकिन आर्टिकल 19 जो फ्रीडम्स हैं आपके, ठीक है, जो फ्रीडम्स हैं आपके, ये केवल सिटीजन्स के लिए अवेलेबल हैं। कौन कौन से फ्रीडम है? 6 फ्रीडम है, याद रखिएगा, 19(1A से लेकर के एफ तक, ठीक है, 19(1A से लेकर के एफ तक, एक्चुअली जी तक, एफ हटा दिया गया था। ठीक है, अब देखिए सबसे पहला क्या है 19(1A, right to freedom of speech and expression. ये आपको मालूम होगा, ये तो सबसे कॉमन है, है ना। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के प्रियम्बल में भी मैंने कल बताया है कि आपके पास लिबर्टी है thought, expression, belief, faith, worship की। तो उसी तरह यहाँ पर आपको आर्टिकल 19 में जो सबसे पहला फ्रीडम दिया वो कौन सा दिया, स्पीच एंड एक्सप्रेशन का। ठीक है, अगला कौन सा दिया, 19(1B, सेक्शन नंबर याद रखने की जरूरत आपको बिल्कुल नहीं है, लेकिन ये याद रखने की जरूरत है कौन कौन से फ्रीडम्स हैं, ठीक है। असेंबल पीसेबली विदाउट आर्म्स, बिना हथियार हथियार के पीसफुली असेंबल कर सकते हो, ठीक है, झुंड में आ सकते हो, ठीक है। प्रोटेस्ट वोटेस्ट वरना तो इम्पॉसिबल हो जाते करना, ठीक है। उसके बाद क्या है, नाइनटीन वन सी। मैं लिख क्यों रहा हूं, पहली बात यहीं से देखो ना डायरेक्ट, याद तो रहेगा ही। देखो इधर देखो, सबसे पहले मैंने क्या बताया, सबसे पहले मैंने बताया right to freedom of speech and expression, ठीक है। फिर क्या है, स्पीच एंड एक्सप्रेशन के बाद पीसेबली एंड विदाउट आर्म्स, बिना हथियार गोला बारूद के इकट्ठा भी हो सकते हो, ठीक है। तीसरा क्या बताया, टू फॉर्म एसोसिएशन और यूनियंस और कोऑपरेटिव सोसाइटीज। देखो पहला तो तुम फ्रीली बोलना चाहोगे, बेसिक राइट, बेसिक फ्रीडम है ये तो, फ्रीली एक्सप्रेस करोगे अपने आप को, ठीक है। जब फ्रीली एक्सप्रेस करोगे तो लोग तुम्हारे पास आएँगे, शायद अट्रैक्ट होंगे, इसीलिए दूसरा राइट दे दिया, कौन सा, assemble peaceably and without arms. अब लोग असेंबल हो गए तो ग्रुप बनाना चाहोगे, तो तीसरा आया फॉर्म एसोसिएशन और यूनियन, एसोसिएशन, यूनियन या कोऑपरेटिव सोसाइटी, ये तीनों बना सकते हो। डी क्या है, अब तुमने एसोसिएशन या यूनियन बना लिया, अब यूनियन को पूरे इंडिया में फैलाना चाहते हो तो move freely throughout the territory of India. आपके पास ये फ्रीडम है कि आप इंडिया की किसी भी टेरिटरी में फ्रीली ट्रैवल कर सकते हैं, मूव कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या आया, उसके बाद आया, अरे यार ये क्या हो रहा है भाई, ठीक है, देखिए सुनिए मेरी बात, move freely throughout the territory of India, ठीक है। अब अगर तुमने freely territory throughout India travel कर लिया तो उसके बाद तुम क्या करना चाहोगे, सेटल एंड रिजाइड, है ना, सेटल करना चाहोगे तो मूव फ्रीली थ्रू आउट इंडिया के बाद क्या आता है, right to settle and reside in any part of India. अब कितने हो गए अभी तक, स्पीच एंड एक्सप्रेशन, फिर क्या आ गया, असेंबल पीसेबली विदाउट आर्म्स, फिर कौन सा आ गया, फॉर्म यूनियन और एसोसिएशन, ठीक है, फिर क्या आ गया, move freely throughout the territory of India, फिर क्या आ गया, reside and settle in any part of territory of India. A B C D E F हटा दिया गया है। एफ था राइट टू प्रॉपर्टी, अब ये नहीं रहा, ठीक है। देखते हैं हाँ, ई देखिए, मतलब ई देखिए, ई देखिए, ये वाला ई, ठीक है, ई देखिए, टू रिजाइड एंड सेटल। भैया आप जब ट्रैवल कर लिए डी में, travel throughout the territory of India, तो रिजाइड और सेटल भी तो करना चाहोगे in any part of the territory of India. India की किसी पार्ट में तुम रिजाइड और सेटल करना चाहोगे। एफ हटा दिया गया है, देखो राइट टू प्रॉपर्टी किससे हटाया गया है? राइट टू प्रॉपर्टी हटाया गया है फोर्टी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से। फोर्टी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से एफ यानी कि राइट टू प्रॉपर्टी हटा दिया गया है, ठीक है। जी क्या है? आखिरी आपका freedom to practice any profession, trade, occupation. कोई भी किसी तरीके का ट्रेड है, प्रैक्टिस है, प्रोफेशन है, बिजनेस है, ये करना चाहते हो ये भी कर सकते हो इंडिया में, ठीक है, इसका भी फ्रीडम है तुम्हारे पास, ठीक है। तो आपको 19 में कितने दे दिए? 6 फ्रीडम दे दिए आपको आर्टिकल 19 में, ठीक है। पर एक बात याद रखिए, these freedoms are not absolute. You must remember this line, ये लाइन याद रखिएगा, ठीक है। The freedoms, the freedoms, freedoms under article 19 of the constitution are not absolute. इसका क्या मतलब है? फ्रीडम के एब्सोल्यूट होने का ये मतलब है, एब्सोल्यूट ना होने का ये मतलब है, they are subject to reasonable restrictions. They are subject to reasonable restriction. उदाहरण के तौर पे, फॉर एग्जांपल, आपके पास freedom of speech and expression है, गुड है, कुछ भी बोल सकते हो, कुछ भी एक्सप्रेस कर सकते हो, बट क्या ये एब्सोल्यूट है? क्या बोलते बोलते गाली दे सकते हो? क्या देश को तोड़ने की बात कर सकते हो? नहीं कर सकते। तो कुछ रीजनेबल रेस्ट्रिक्शन लगाए गए हैं। For example, right to speech and expression पे एक रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन है कि अगर आपकी कोई भी बात इंडिया की इंटीग्रिटी के खिलाफ होगी, अगर इंडिया की इंटीग्रिटी को तोड़ने की अगर आप बात करेंगे तो नहीं करने दिया जाएगा आपको, फॉर ऑब्वियस रीजंस, ठीक है।
एक हम reasonable restriction right to practice of religion पे भी ले सकते हैं कि अगर मोरालिटी, लॉ एंड ऑर्डर और हेल्थ के खिलाफ आपकी कोई रिलीजियस प्रैक्टिस है तो उसे भी रोका जा सकता है। तो कुल मिला के किसी भी तरीके की फ्रीडम आपके कॉन्स्टिट्यूशन के किसी भी आर्टिकल में दी हो, बस ये याद रखिए फ्रीडम अंडर आर्टिकल 19 और इसके आगे ऐड कर लीजिएगा और any other part of the constitution is not absolute. Freedoms are not absolute, they are subject to reasonable restrictions. ठीक है, सब्जेक्ट टू रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन। अब आगे आइए 19 से, 19 भी देख लिया आपने, 6 फ्रीडम्स देख लिया आपने। आर्टिकल 20 जो कन्विक्टेड लोग, जो जिन लोगों को कन्विक्ट किया जा रहा है, जिनके ऊपर कोई केस चल रहा है, ठीक है, उनके लिए फ्रीडम्स कुछ देता है। ठीक है, क्या देता है देखिए, तीन फ्रीडम है इसमें, ठीक है, तीन फ्रीडम है। ठीक है, आर्टिकल 20 इधर लिख रहा हूं, देखिए आर्टिकल 20 में तीन फ्रीडम है। ठीक है, एक है एक्स पोस्ट फैक्टो लेजिस्लेशन, ठीक है, एक्स पोस्ट फैक्टो लेजिस्लेशन, इसका मीनिंग अभी समझाता हूं आपको। ठीक है, अब अगला है डबल जेओपार्डी, ठीक है, तीसरा है सेल्फ इंक्रिमिनेशन। ठीक है, क्या है मतलब इनका, देखिए एक्स पोस्ट फैक्टो का मतलब होता है कि क्रिमिनल लॉ, क्रिमिनल लॉ हमेशा प्रोस्पेक्टिव होता है, रेट्रोस्पेक्टिव कभी नहीं होता है। सर ये क्या कह रहे हैं आप, तो कुछ समझ ही नहीं आया। देखिए मान लीजिए अभी तक मैं कोई काम कर रहा था, मान लीजिए मैं गोल्ड में डील करता हूं, मैं गोल्ड का व्यापारी हूं, गोल्ड का डीलर हूं, मैं रोज दस-दस किलो पंद्रह-पंद्रह किलो सोना लेके चलता हूं अपनी गाड़ी में, कुछ काम करने के लिए, कुछ पिघलाने के लिए, ये फलाना ढिमाका कुछ भी करने के लिए। सरकार एक लॉ बना देती है कि एक बार में 10 किलो से ज्यादा गोल्ड, 8 किलो से ज्यादा गोल्ड लेके ट्रैवल करना मना है। ये लॉ मान लीजिए आज बनाती है सरकार, तो अभी तक तो मैं लेके चल रहा था, ट्रैवल कर रहा था, तो क्या पहले जो मैं लेके चला हूं उसके लिए मुझे सजा मिल सकती है? बिल्कुल नहीं मिल सकती, बिल्कुल नहीं मिल सकती। क्यों? क्योंकि क्रिमिनल लॉ अप्लाई होता है उस दिन से जिस दिन से किसी चीज को क्रिमिनलाइज किया गया है। ठीक है, तो a person can only be punished for the contravention of any law which was already in force.
अगर कोई लॉ है उसको मैंने तोड़ा है तो मेरे को सजा मिल सकती है। फ्यूचर में कोई लॉ बनता है उसके लिए पास्ट में मैंने जो किया होगा उसके लिए नहीं मिल सकती, ठीक है, जाहिर सी बात है। अच्छा, अगला क्या है? डबल जेपर्डी। डबल जेपर्डी, आप एक क्राइम के लिए एक ही बार सजा दे सकते हैं, सेम क्राइम के लिए दो बार सजा नहीं मिल सकती, ठीक है, ये तो ऑब्वियस सी बात है। तीसरा, रूल अगेंस्ट सेल्फ इंक्रिमिनेशन है, किसी को भी फोर्स नहीं किया जा सकता कि वो अपने खिलाफ evidence they. No person can be forced to be a witness against his own self, ठीक है। अब मैंने कोई गलत काम किया है, पुलिस आ जाए और मुझे लाठी डंडे मारे और मैं उगल दूं सब, है ना, वो तो गलत बात होगी यार, ये तो Fundamental Rights। अब आपको लग रहा होगा कि सर ये तो बड़ा खराब लॉ है, मतलब ऐसा क्यों है, ठीक है, लेकिन देखिए ऐसा नहीं है, बहुत अच्छा लॉ है ये। आ, किसी को फोर्स नहीं करना कि आप अपने खिलाफ विटनेस बनिए, इससे जो पुलिस है, जो इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज हैं, उनके ऊपर एक चेक और बैलेंस लगता है। वरना तो भैया सही है, एक काम करें, वो पुलिस कभी भी किसी क्राइम का इन्वेस्टिगेशन कर रही हो, किसी गरीब को उठाए जिसने वो क्राइम नहीं किया है, खूब लाठी मारे और बोले कि जाके कबूल करो कि तुमने किया है, केस सॉल्व, है ना। नहीं तो ऐसा नहीं होता है। आपको सेल्फ इंक्रिमिनेशन से देखिए क्या लिखा हुआ, no person accused of any offence shall be compelled to be a witness against himself. किसी भी व्यक्ति को अपने खिलाफ विटनेस बनने के लिए आप कंपेल नहीं कर सकते, फोर्स नहीं कर सकते, ठीक है। अब आइए आर्टिकल 21 पे। ये है बहुत बड़ा आर्टिकल, मतलब है बहुत छोटा, है बहुत छोटा आर्टिकल 21, लेकिन एक बात याद रखिए ये बहुत बड़ा आर्टिकल है। क्यों? इसका, इसकी लाइन पढ़िए क्या लिखा हुआ है। Protection of life and personal liberty, protection of life and personal liberty. No person shall be deprived of his life और personal liberty except according to procedure established by law. किसी भी व्यक्ति को उसकी लाइफ और पर्सनल लिबर्टी से डिप्राइव नहीं किया जा सकता, रोका नहीं जा सकता, रोका नहीं जा सकता किसी भी पर्सन से। क्या उसकी लाइफ और पर्सनल लिबर्टी नहीं रोकी जा सकती, नहीं छीनी जा सकती, except, except according to procedure established by law. देखिए मैंने कोई क्राइम किया है, एम्बेजलमेंट किया है या किसी तरीके का कोई क्राइम किया है, मेरे को पकड़ा जा सकता है, पकड़ा जा सकता है, इन्वेस्टिगेशन के लिए पकड़ा जा सकता है, फिर मेरे ऊपर क्राइम प्रूव हो जाए तब जेल भेजा जा सकता है। तो क्या जब इन्वेस्टिगेशन चला और जब मुझे जेल भेजा गया, मेरी पर्सनल लाइफ और लिबर्टी को छीना गया? बिल्कुल छीना गया भैया। जेल में जितने लोग बंद हैं उनके पास लिबर्टी कहाँ है, ठीक है, वो तो बंद है। तो वो सही है, क्यों? क्योंकि प्रोसीजर एस्टेब्लिश्ड बाय लॉ, ठीक है, लॉ में कुछ था कि अगर आप कुछ ऐसा करेंगे तब आपको सजा मिल सकती है, तो मैंने वो चीज करी तो मुझे सजा मिल गई। तो अगर लॉ में कुछ है, प्रोसीजर है एस्टेब्लिश्ड लॉ के द्वारा, तब तो मेरी लाइफ और पर्सनल लिबर्टी छीनी जा सकती है, लेकिन, लेकिन उसके अलावा किसी केस में नहीं। तो the personal, the life and personal liberty of a person can only be curbed, can only be curbed if there is a procedure established by law, ठीक है। देयरफॉर, देयरफॉर ये जो आर्टिकल है ये सेंस बना रहा है। अब अगर हम पढ़ें कि no person shall be deprived of his life और पर्सनल लिबर्टी, किसी व्यक्ति का लाइफ और पर्सनल लिबर्टी नहीं छीना जाएगा, except, except according to, except according to procedure established by law, ठीक है। अच्छा, अब एक बात समझिए, आर्टिकल 21 है तो बहुत छोटा है ना, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशनल इंटरप्रिटेशन के थ्रू, जजेस के जजमेंट के थ्रू इसमें बहुत सारे ऐसे राइट्स डाल दिए गए हैं जो कॉन्स्टिट्यूशन में और कहीं नहीं लिखे हुए हैं। क्यों? क्योंकि लाइफ लिखा हुआ है ना, लाइफ तो बहुत बड़ी चीज होती है, लाइफ में बहुत सारे राइट्स आ गए आपके, ठीक है, जैसे right to live with human dignity, इज्जत से आप रह सकते हैं, ठीक है, ये राइट ऐड, ऐड किया गया है। अभी रिसेंट में राइट टू प्राइवेसी, अब देखिए आपके कॉन्स्टिट्यूशन में अलग से कहीं नहीं लिखा हुआ है राइट टू प्राइवेसी है आपके पास, लेकिन जजेस ने राइट टू प्राइवेसी को आर्टिकल 21 का ही पार्ट मान लिया, ठीक है। प्राइवेसी भी होनी चाहिए, अगर लाइफ है तुम्हारी, लाइफ अगर प्रोटेक्ट कर रहा है कॉन्स्टिट्यूशन तो प्राइवेसी भी तो होनी चाहिए, लाइफ का पार्ट है ना प्राइवेसी, ठीक है। या सबको बता देते हो क्या कर रहे हो, या बताना चाहते हो क्या नाम है, क्या, क्या पता है तुम्हारा, ठीक है। Right to pollution free environment, ये भी बड़ी चीज है। आप देखते हैं सुप्रीम कोर्ट में फायर क्रैकर्स को लेके और पॉल्यूशन को लेके बहुत सारी चीजें आती रहती हैं, ठीक है। क्यों आती रहती हैं? क्योंकि हमने लाइफ का पार्ट माना है एक अच्छे एनवायरनमेंट में रहना, right to pollution free environment.
ये आपका फंडामेंटल राइट है कि आप ऐसी जगह पे रह पाए जहाँ पे, मतलब ये आपका फंडामेंटल राइट है कि आप जहाँ भी रहते हो आपको एक फ्री फ्रॉम पॉल्यूशन एनवायरनमेंट दिया जाए। क्यों? क्योंकि देखिए पॉल्यूशन से क्या होता है, आपको डिजीज होती है, आपकी लाइफ घट जाती है, लाइफ एक्सपेक्टेंसी। तो भैया लाइफ के साथ खिलवाड़ी तो है वो, और राइट टू लाइफ तो प्रोटेक्ट करना है, तो राइट टू लाइफ का पार्ट हुआ ना ये पॉल्यूशन फ्री एनवायरनमेंट। समझिए समझिए, इसी टाइप के राइट्स इसमें ऐड किए गए हैं, ठीक है। राइट टू लीगल एड हम कह सकते हैं, ठीक है। अगर कोई गरीब आदमी है, उसके पास वकील करने का पैसा ही नहीं है, ठीक है, तो भैया सरकार देगी पैसा वकील, ठीक है। राइट टू लीगल एड, या पैसा नहीं है तो जस्टिस भी ना दें, ऐसा तो नहीं कर सकते ना, ठीक है। राइट टू लीगल एड। उसके बाद क्या हम कह सकते हैं, राइट टू शेल्टर। एक केस हुआ Olga Tellis versus Union of India, याद रखने की जरूरत नहीं, बस बता रहा हूं आपको। Olga Tellis versus Union of India में मुंबई में जो लोग फुटपाथ पर रहते थे उनके घर तोड़ दिए गए, ठीक है। जो लोग घर पे रहते, जो लोग फुटपाथ पे रहते थे उनके घर तोड़ दिए एमसीडी ने, वहां की जो वहां की बॉडी है, जो म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन है जो वहां की, बृहन मुंबई करके उसका नाम है शायद, म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन, ठीक है। तो उससे आया राइट टू शेल्टर कि भैया उनको भी घर में रहने का अधिकार था। तो क्या हुआ, अगर वो सड़क पर रह रहे थे, गरीब थे, उनको काम करना था, राइट टू लाइवलीहुड उनका इफेक्ट होगा। हाँ एक और आ गया देखिए इसमें, राइट टू ट्रैवल अब्रॉड। देखिए इंडिया के अंदर ट्रैवल करने के लिए तो आर्टिकल 19 1 डी में है ही, ठीक है, और ई में सेटल करने का राइट है, लेकिन ट्रैवल अब्रॉड के लिए आर्टिकल 21 में ऐड कर दिया कि बाहर जाने से आपको कोई नहीं रोक सकता, unless there is a procedure established by law, ये बात याद रखिएगा, ठीक है। ऐसे ही बहुत सारे राइट्स हैं इसमें, देख लीजिएगा, समझ जाइएगा आप, क्योंकि राइट टू लाइफ तो बहुत ब्रॉड है, ठीक है। अब आइए अगले पे, राइट टू एजुकेशन, ये ऐड हुआ है, ये ऐड हुआ है बाद में, इस बात को याद रखिएगा, राइट टू एजुकेशन, ठीक है। किससे ऐड हुआ है सर और कब ऐड हुआ है, ठीक है। राइट टू एजुकेशन ये रहा, ये ऐड हुआ है 2002 में, 86th अमेंडमेंट से। सीएए मतलब कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, ठीक है। 86th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से राइट टू एजुकेशन ऐड हुआ है। राइट टू एजुकेशन क्या कहता है, 6 से 14 साल तक के बच्चे को, 6 टू 14 इयर्स, 6 टू 14 इयर्स तक के बच्चे को, ठीक है, स्टेट यानी कि सरकार, state shall provide free and compulsory education. जो सरकार है, जो स्टेट है, उसकी ड्यूटी है कि 6 से 14 साल तक के बच्चों को फ्री और कंपलसरी एजुकेशन दे। तभी तो आप देखते हैं anganwadi school, mid day meal जहाँ मिलती है, क्यों? क्योंकि ये है, ठीक है, सरकार की ड्यूटी है अब, ठीक है, ये राइट है आपका, आप क्लेम कर सकते हैं इसको, आप कह सकते हैं कि मेरा फंडामेंटल राइट है कि मुझे एजुकेशन मिले, तो क्या हुआ अगर मेरे पास पैसे नहीं है तो, ठीक है, फ्री में पढ़ाओ। अच्छा, अब आ जाओ आर्टिकल 22 पे। आर्टिकल 22 भी बड़ा 20 जैसा ही है, बस इसमें कुछ बातें कही गई। क्या कही गई देखिए आर्टिकल 22 में क्या बातें कही गई। पहले तो ये कहा गया आर्टिकल 22 में कि ग्राउंड्स ऑफ अरेस्ट इन्फॉर्म करो कि मेरे को अरेस्ट क्यों किया जा रहा है, बताओ मेरे को, बताओ कि अरेस्ट क्यों किया जा रहा है, ठीक है। Inform the grounds of arrest to the arrested person. देखिए ना, protection against arrest and detention in certain cases, यही तो लिखा हुआ है, आर्टिकल का नाम ही यही है, ठीक है। दूसरा क्या है, 24 घंटे के भीतर भीतर, 24 आवर्स के भीतर भीतर मुझे एक मैजिस्ट्रेट के सामने पेश करो। मान लीजिए किसी क्राइम का इन्वेस्टिगेशन चल रहा है, अभी श्योर नहीं है कि वो क्राइम मैंने किया है कि नहीं, इन्वेस्टिगेशन चल रहा है, अभी श्योर होंगे, मुझे पुलिस ने अरेस्ट किया, तो क्या अरेस्ट करके इन्वेस्टिगेशन के लिए अपने पास रखी रह सकती है हमेशा के लिए? भाई ऑब्वियसली नहीं, मेरे ऊपर क्राइम प्रूव थोड़ी हुआ है, अभी शक है ना, ठीक है। तो जब शक है तो एक काम करो कि पुलिस जब भी तुम्हें उठाएगी 24 घंटे के भीतर भीतर तुमको मैजिस्ट्रेट के सामने पेश करना पुलिस की ड्यूटी है, तुम्हारा राइट है, ठीक है, तुम्हारा राइट है और पुलिस की क्या है, पुलिस की ड्यूटी है, ठीक है, ठीक है। अच्छा, ये तो दो बातें आ गई, ठीक है, लेकिन इसके दो वो भी हैं, इसके दो अपवाद भी हैं, दो एक्सेप्शन भी हैं। इसके एक्सेप्शन भी देखिए। एक्सेप्शन नंबर एक, ये एनिमी एलियन को नहीं मिलेगा, मतलब किसी दूसरे ऐसे देश का आदमी है जो हमारा दुश्मन है। एलियन मतलब वो वाला एलियन मत समझ लेना, ठीक है, एलियन मतलब कोई जो दूसरा जो यहाँ का नहीं है, ठीक है, एनिमी एलियन है, किसी ऐसी कंट्री का फॉरेनर है जो कि हमारी दुश्मन है, ठीक है। अच्छा, दूसरा क्या है, अगर किसी भी ऐसे लॉ के अंदर आपको उठाया गया है जिसमें प्रिवेंटिव डिटेंशन है, ठीक है, किसी भी ऐसे लॉ के अंदर अगर आपको उठाया गया हो जिसमें प्रिवेंटिव डिटेंशन हो, तब भी आपके पास आर्टिकल 22 का राइट नहीं है। तो आर्टिकल 22 में कौन से राइट है? दो राइट हैं। एक तो inform the grounds of arrest to the arrested person, दूसरा क्या है? Present before a magistrate for within 24 hours. किन दो लोगों को ये नहीं मिलेगा? नंबर एक, एनिमी एलियन है, कोई दुश्मन है हमारे देश का, ठीक है। दूसरा, प्रिवेंटिव डिटेंशन के अंदर पकड़ाए हो, किसी ऐसे लॉ के अंदर पकड़ाए हो जिसमें प्रिवेंटिव डिटेंशन चलता है, जैसे UAPA, unlawful activities prevention act, तब भी नहीं मिलेगा। हालाँकि इसी में लिखा गया कि अगर दो महीने से ज्यादा, सुनना, अगर टू मंथ से ज्यादा किसी को डिटेन करना है, अगर टू मंथ से ज्यादा किसी को डिटेन करना है तो एक बॉडी बनाई जाएगी जिसमें ऐसा जिसको ऐसा आदमी हेड करेगा जो हाई कोर्ट जज हो, या तो हो या तो क्वालिफिकेशन होल्ड करता हो। सुनो मैंने क्या कहा, फिर से सुनो। मैंने सबसे पहले बताया आर्टिकल 22 के अंदर दो राइट्स हैं, वेरी गुड। फिर मैंने बताया ये दो राइट किनको नहीं मिलेंगे, वेरी गुड। जो दूसरा एक्सेप्शन है प्रिवेंटिव डिटेंशन लॉ के अंदर अगर आपको पकड़ा गया है तो उसके लिए यह कहा गया कि उसमें भी दो महीने से ज्यादा पकड़ के नहीं रख सकते हो। अगर दो महीने से ज्यादा पकड़ के रखना है प्रिवेंटिव डिटेंशन लॉ में तो एक बॉडी बनेगी जिसमें हाई कोर्ट जज या जज की क्वालिफिकेशन रखने वाला कोई आदमी होगा और वो बॉडी डिसाइड करेगी कि आप दो महीने से ज्यादा रख सकते हैं या नहीं रख सकते हैं प्रिवेंटिव डिटेंशन के अंदर। लेकिन इसको भी बाईपास कर दिया गया है, इसको भी बाईपास कर दिया गया है लॉ बना के। क्यों? देखिए, लॉ बनाने से अगर आपने लॉ बना दिया है और उस लॉ में ऐसा है कि दो महीने से ज्यादा रखा जा सकता है तो रखा जा सकता है, फिर ये वाला एक्सेप्शन जो जज की क्वालिफिकेशन हो और वो वाला नहीं चलेगा। फिर कानून कौन कौन से हैं? MISA, maintenance of internal security act, UAPA, unlawful activities prevention act. देखो इन दोनों को और, और भी हैं, टाडा था, पोटा था, ये सब थे, ठीक है, देख लीजिएगा, आपकी किताब में भी आपको दिख जाएँगे, सबकी ईयर भी देख लीजिएगा। सुनिए, ये क्या होते हैं प्रिवेंटिव डिटेंशन लॉ? देखिए नॉर्मली अगर आपको इंडिया में कानून चलता है सीआरपीसी, सीआरपीसी का फुल फॉर्म है क्रिमिनल प्रोसीजर कोड। कोई भी आप क्राइम करते हो जो कि आईपीसी के अंदर डिफाइंड है, आईपीसी का फुल फॉर्म होता है इंडियन पीनल कोड। आईपीसी में क्राइम डिफाइन होते हैं और उनकी सजा लिखी होती है। सीआरपीसी में प्रोसीजर लिखा होता है कि इन्वेस्टिगेशन कैसे होगा और ये सब कैसे होगा। तो कोई भी क्राइम अगर आपने आईपीसी के अंडर किया है तो सीआरपीसी के अंडर ही आपको सजा मिलेगी, सीआरपीसी के अंदर का ही प्रोसीजर लगेगा। और सीआरपीसी में भी लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है कि 24 घंटे के भीतर भीतर मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना है। क्यों लिखा हुआ है सीआरपीसी में? क्योंकि आपका कॉन्स्टिट्यूशन ऐसा करने को कहता है। लेकिन ये जो लॉ होते हैं प्रिवेंटिव डिटेंशन वाले, मीसा, यूएपीए, ये सब, इनमें अगर धराए हो गुरु तो फिर तुमको नहीं मिलेगा, ठीक है। ये वाला तुमको 24 घंटे के भीतर वाला नहीं मिलेगा और तुमको रखा जा सकता है, लंबे टाइम तक रखा जा सकता है जेल में, ठीक है। अच्छा, हो गया ये।
ठीक है, ये भी हो गया। अब जरा मुझे एक सेकंड दीजिए बस। हाँ भाई, तो यहां तक हम कर रहे थे फ्रीडम्स, कहां से कहां तक हम, हमने फ्रीडम्स देखी कहां से कहां तक। पहले था इक्वालिटी, फिर आया फ्रीडम, और फ्रीडम कहां से कहां तक है? Right to freedoms, right to freedoms है आर्टिकल 19 से आर्टिकल 22 तक। अब आएगा राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉइटेशन, ये है 23 और 24, बड़े सिंपल है, ठीक है, बहुत ही सिंपल है राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉइटेशन। देखिए पहला है राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉइटेशन में जो पहला है protection of traffic in human beings and forced labour, ठीक है, traffic in human beings, human beings की तस्करी, ट्रैफिकिंग करना, ठीक है। पहले तो ट्रैफिक इन ह्यूमन बींग्स ये क्रिमिनलाइज करता है, बैन करता है।
ठीक है, नंबर वन। दूसरा है फोर्स्ड लेबर, जबरदस्ती बंधुआ मजदूरी जिसे कहते हैं, जबरदस्ती काम कराना, ठीक है, फोर्स्ड लेबर। और तीसरा है बेगर, भीख मंगवाना, भीख मांगना नहीं, बेगिंग नहीं, क्राइम समझ लीजिएगा, बेगर आपने देखा है ना, ट्रैफिक करके मंगवाते हैं भीख, ठीक है। तो ये है सिंपल राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन में prohibition on traffic in, prohibition of traffic in human beings, ठीक है, prohibition of traffic in human beings and forced labour. तो traffic in human beings ban करता है और फोर्स्ड लेबर को ये बैन करता है, ठीक है, मना करता है, ठीक है। अब ये भी कहा इसने कि आगे जो है ना कि अगर इन सब चीजों को रोकना है तो आप लॉ बनाइए, ठीक है। तो लॉ बनाया सरकार ने, कौन सा, जैसे एक एग्जांपल है एस आई टी ए, ठीक है, सीता, सीता नाम से याद रखेंगे आप इसको, ठीक है। Suppression of immoral traffic in women, suppression of immoral traffic in, suppression of illegal traffic in women and girls act. ये एक एग्जाम्पल है ऐसे लॉ का जिसको बनाया गया है कि इस कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल के तहत, ठीक है। सीता याद रखिएगा, suppression of illegal traffic in women and girls, ठीक है। कब का एक्ट है ये? ये है, ये एक्ट है 1956 से, जो सीता एक्ट है। फिर से बोलिए, suppression of illegal traffic in women and girls, ठीक है, यह है 1956 से। क्यों है? क्योंकि हमारे आर्टिकल का कॉन्स्टिट्यूशन नंबर, अ, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल नंबर 23 ये कहता है कि ट्रैफिक इन ह्यूमन बींग्स और फोर्स लेबर मना है, तो भैया हमने ये बना दिया लॉ, ठीक है। उसके बाद है क्या? Prohibition of employment, prohibition on employment of children in factories and hazardous. देखिए जैसी जितनी भी ऐसी जगहें हैं जहां पे हजार्ड है थोड़ा, प्रोहिबिशन ऑफ एम्प्लॉयमेंट।
ठीक है, कितने साल से कम के बच्चे? 14 इयर्स से कम, ठीक है, 14 साल से कम बच्चे को आप फैक्ट्री में नहीं कर सकते या फिर ऐसी जगह नहीं कर सकते जहां पर हजार्डस हो। ये, ये शब्द याद रखिएगा, हजार्डस मतलब हजार्डस एम्प्लॉयमेंट मतलब जो थोड़ा खतरनाक हो, ठीक है। अब आप बच्चे से बारूद की फैक्ट्री में काम करा रहे हैं, है ना, हैवी मेटल का काम करा रहे हैं, ये सब ठीक नहीं है। तो राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन में दो ही आर्टिकल आए। पहला कौन सा है? Prohibition of traffic in human beings. दूसरा कौन सा है? दूसरा कौन सा है? Prohibition of employment of children in factories below 14 years and in hazardous also, hazardous, uh, employments also, ठीक है। अब आता है फ्रीडम ऑफ रिलीजन, ये अलग से दिया हुआ है 25 से 28 तक, ठीक है। पहला तो यही कहता है freedom of conscience and free profession practice and propagation of religion, ठीक है। सबसे पहला क्या देता है आर्टिकल 25 क्या देता है आपको? सबसे पहला राइट क्या देता है? Freedom of conscience. कॉन्शियंस की मीनिंग आई होप आप सब लोग समझ ही रहे होंगे, ठीक है। कॉन्शियंस, ठीक है, आप क्या गलत सही मानते हैं, ठीक है, आपकी क्या मोरालिटी है, एथिक्स हैं आपके क्या क्या, ठीक है, और क्या क्या प्रैक्टिस करो अपना रिलीजन, प्रोफेस करो और प्रोपोगेट करो। प्रैक्टिस मतलब खुद प्रैक्टिस करो, है ना, अपना रिलीजन, जिसे भी अपना रिलीजन मानते हो उसे खुद प्रैक्टिस करो, ठीक है। दूसरा क्या, प्रोफेस करो, लोगों को बताओ। तीसरा क्या, प्रोपेगेट करो, फैलाओ। तो freely, freedom of conscience, freedom of practice, profession and propagation of religion आपको ये देता है, ठीक है। अच्छा, लेकिन जैसा मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले बताया, ठीक है, आपको पहले अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया क्या, कुछ चीजों को आपको ध्यान में रखना पड़ेगा, पब्लिक ऑर्डर, मोरालिटी और हेल्थ। अगर ये तीन चीजें, अगर ये तीन चीजें कॉन्ट्रावीन हो रही होंगी, इनको कोई नुकसान हो रहा होगा, तब आपका ये राइट नहीं प्रैक्टिस करने दिया जाएगा। फॉर एग्जाम्पल, मानिए दो मिनट कि ऐसा कुछ होता है कि आपके रिलीजन में कोई ऐसी प्रैक्टिस है जिससे पुलिस की व्यवस्था गड़बड़ा जाए, है ना, मतलब पब्लिक ऑर्डर में कोई दिक्कत आ जाए, दंगे भड़कने का कोई हो, तो आपको करने से मना कर दिया जाएगा। अगर आपके रिलीजन में कोई ऐसी प्रैक्टिस है जो हेल्थ, लोगों का स्वास्थ्य खराब करती है, आप मान लीजिए आपके रिलीजन में ऐसा है कि आप मास्क पहनेंगे ही नहीं, आप पब्लिक में मास्क, मास्क पहनना आपके रिलीजन में बैन है, और मान लीजिए को-, कोविड फैला हुआ है एक टाइम पे 2020 में, तो क्या आप वो कर सकते थे ये कह के कि मेरा राइट टू रिलीजन है, ये मेरे मास्क नहीं पहनूँगा? नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि सब्जेक्ट टू हेल्थ है ना, और सब्जेक्ट टू मोरालिटी। मोरालिटी माने कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी, किसी को गाली बकना है आपके रिलीजन में गलत है, किसी और का मंदिर तोड़ना है आपके रिलीजन में गलत है, ठीक है, तो ये मोरालिटी के खिलाफ है, ठीक है। अच्छा, एक और बात है इसमें कि हर रिलीजन को इक्वल माना है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने। क्यों? क्योंकि इट्स अ सेक्युलर कॉन्स्टिट्यूशन। क्यों? Because it's a secular constitution, ठीक है। हमने प्रियम्बल में ही देखा था कि आपके कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है कि your constitution is a secular constitution, ठीक है, योर कंट्री इज सेक्युलर, ठीक है। अब 26 में, आर्टिकल 26 में इसी राइट का थोड़ा सा एक्सपेंशन है। कैसे एक्सपेंशन है आपको कुछ और भी चीज, अरे यार ये क्या हो रहा है भाई, अरे यार चलिए मैं ही लिख दे रहा हूँ यहाँ, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अरे आ गया, बहुत सही। इनकन्वीनियंस के लिए सॉरी, ये जनरली होता नहीं है। हाँ, अब आर्टिकल 26 में आपको गिन के चार बातें बताई गई, ठीक है। पहली क्या बताई गई, पहली क्या बताई गई बात आपको, आपको ये बात बताई गई कि you can, you can establish and maintain institutions for religious and charitable purposes, यानी कि right to freedom of religion के अंदर आर्टिकल 26 में एक स्पेसिफिक राइट है कि आप अपने मन का एस्टैब्लिश कर सकते हैं और मेंटेन कर सकते हैं institution for religious and charitable purposes. मंदिर खोल सकते हैं, गुरुद्वारा खोल सकते हैं, है ना, कोई अगर मुस्लिम्स को कुछ खोलना है वो खोल सकते हैं, क्रिश्चियंस को कुछ खोलना है वो खोल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। खोल भी सकते हैं, मेंटेन भी कर सकते हैं, एस्टैब्लिश एंड मेंटेन, ठीक है। उसके बाद अगला राइट, वाह यहीं तक लोड हुआ है। अच्छा चलिए अगला राइट आपको मैं बता देता हूं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अगला राइट है आपका इसके अंडर सेकंड, आपको जो अगला राइट दिया गया है इसके अंदर ये है to manage its own affairs in matters of religion.
रिलीजन के मामलों में अपना मैटर आप खुद मैनेज कर सकते हैं, ये भी बताया आपको इसी सेक्शन ने, ठीक है। मैनेज करने का क्या मतलब है अपने अफेयर? अरे भैया मंदिर में कुछ भी कराना है, कुछ भी अगर कुछ आप पैसा आता है इधर उधर करना है तो तुम खुद करो, ठीक है, सरकार नहीं उसमें इंटरफेयर करेगी, ठीक है। To own and acquire, own and acquire, own and acquire, क्या own and acquire? To own and acquire movable and immovable property. बहुत सिंपल है, मंदिर के पास भी तो पैसे आते हैं, या किसी भी रिलीजन का कुछ भी आपने खोला है उसके पास अगर वो और कुछ लैंड लेना चाह रहा है या और कुछ करना चाह रहा है तो उसका भी फ्रीडम है रिलीजियस पर्पसेस के लिए करने का, ठीक है। उसके बाद क्या है, administer such property in accordance with law. ये जो प्रॉपर्टी आपने ओन एंड अक्वायर करी है इसी को एडमिनिस्टर करना, मैनेज करना मतलब, ठीक है, administer such property in accordance with law. अब सत्ताईसवां देखते हैं, क्लियर ऑल, आर्टिकल सत्ताईस, छब्बीस सत्ताईस, पच्चीस छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस, right to freedom of religion है, याद रखिएगा आर्टिकल सत्ताईस, ठीक है। आपको किसी और रिलीजन के प्रोपेगेशन के लिए टैक्स देने के लिए कभी भी फोर्स नहीं किया जाएगा, ठीक है। मान लीजिए कोई एक ऐसा टैक्स लाती है सरकार जो केवल मंदिर में लगेगा, टैक्स कलेक्ट कर रही है कोई सरकार, उसने कोई नया टैक्स बना दिया और वो टैक्स से जो पैसा कलेक्ट होगा वो मंदिर में जाएगा, तो आप किसी और रिलीजन के आदमी को फोर्स नहीं कर सकते उस टैक्स को पे करने के लिए, ठीक है। सिंपल सी बात कहता है, ठीक है। क्या कहता है, इसका वर्ड क्या है, freedom for paying taxes for propagation of any religion.
ठीक है, आप किसी धर्म के हो और किसी और धर्म का क्या कहते हैं टैक्स लगा रही है सरकार, तो आपको फोर्स नहीं किया जा सकता है, ठीक है, कि उसके प्रमोशन के लिए, प्रोपगेशन लिख दिया मैंने, उसके प्रमोशन के लिए, उसको फैलाने के लिए कोई टैक्स अगर लाती है तो आपके ऊपर ये फोर्स नहीं किया जा सकता कि आप उस टैक्स को पे करें। अगर आप उस रिलीजन के नहीं हैं मत पे करिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। फ्रीडम, आर्टिकल 28 आखिरी, freedom, freedom as to attendance in religious function, ठीक है। देखिए अगर कोई भी ऐसा इंस्टीट्यूशन है, सुनिए मेरी बात, कोई भी ऐसा इंस्टीट्यूशन है, मान लीजिए कोई एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है जिसको सरकार पैसा देती है, इधर होलली और पार्टली, मतलब पूरी तरह उसे सरकार, मतलब सरकारी ही स्कूल है या फिर कोई ऐसा स्कूल है जिसको थोड़ा पैसा सरकार भी देती है, मान लीजिए 40%, आपको ऐसे स्कूल में, ऐसे इंस्टीट्यूशन में कोई भी रिलीजियस फंक्शन अगर होता है उसको अटेंड करने के लिए फोर्स नहीं किया जा सकता। अब ये मत कहिएगा कि सर मिशनरी स्कूल में तो हमें मतलब क-, क-, क्रिश्चियन कुछ ना कुछ अटेंड करना पड़ता है। भैया मिशनरी स्कूल सरकार नहीं चला रही है, वो पैसा नहीं देती है। अगर किसी रिलीजन ने ही वो स्कूल एस्टेब्लिश किया है तो ग्राम गेम बदल जाएगा, फिर तब तो आपको अटेंड करना पड़ेगा। पॉइंट यहाँ पर ये क्यों? क्योंकि फंडामेंटल राइट केवल स्टेट के खिलाफ एनफोर्सेबल होते हैं। वो तो प्राइवेट स्कूल है, वो किसी रिलीजन के ही लोगों ने चालू किया है, उसमें तो बिल्कुल बुलाया जाएगा आपको। लेकिन कोई सरकारी स्कूल में, किसी सरकारी जगह पे कोई भी रिलीजियस अगर फंक्शन होता है तो उसको अटेंड करने के लिए आपके ऊपर किसी तरीके का प्रेशर वो नहीं डाला जा सकता, ठीक है। आपके पास फ्रीडम है कि आप अटेंड करना चाहें तो करें, ना करना चाहें तो ना करें, ठीक है। चलिए अब अगले पे मूव करते हैं। हो गए आपके यहां तक। अब आता है आर्टिकल 29 और 30, और ये दोनों है right to minorities, right to minorities, ठीक है। कौन कौन से हैं? 29 और 30। रिलीजन किसमें किसमें था? 25, 26, 27, 28, 29, 30 किसमें है?
राइट टू माइनॉरिटीज, ठीक है। इसमें पहला 29 है कि आप एज अ अच्छा, माइनॉरिटी का मतलब यहाँ पे केवल रिलीजियस माइनॉरिटी नहीं है, ये मत समझ लीजिएगा। माइनॉरिटी का मतलब यहाँ पे रिलीजियस माइनॉरिटी नहीं है केवल, माइनॉरिटी का मतलब यहाँ पे कोई भी माइनॉरिटी हो सकता है, लिंग्विस्टिक हो सकता है लैंग्वेज के आधार पे। मान लीजिए तमिल लोग हैं, तमिल लोग यहाँ पे तो माइनॉरिटी है ना उत्तर प्रदेश में, यहाँ तो हिंदी बोली जाती है, तो अगर तमिल लोग उत्तर प्रदेश में कोई स्कूल खोलना चाहते हैं अपना अपने लिए तो कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा, अब ये कहता है आर्टिकल 29 कि right to maintain language, script and culture. आपका जो लैंग्वेज है, जो कस्टम है, जो स्क्रिप्ट है, जो कल्चर है, उसको जो है आप कर सकते हैं। ये तो बहुत सिंपल है, इसमें समझाने की भी जरूरत नहीं है। आपको अपना प्रिजर्व करना है, अपना कल्चर, अपनी लैंग्वेज, उसको फैलाना है, बिल्कुल खोलिए, ठीक है। अच्छा, अगला, right to establish and administer educational institutions. जो माइनॉरिटी के लोग हैं, जैसा मैंने अभी बताया तमिल वाले एग्जांपल में, जो माइनॉरिटी के लोग हैं वो अपने रिलीजन, अपने माइनॉरिटी का जो भी उनका आइडेंटिटी, आइडेंटिटी है, लैंग्वेज हो सकता है, कल्चर हो सकता है, कस्टम हो सकता है, उसको प्रोपेगेट करने के लिए, उसको प्रिजर्व करने के लिए एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन भी एडमिनिस्टर कर सकते हैं, ठीक है। जो स्टेट यूनिवर्सिटीज हैं, मतलब जो सरकारी यूनिवर्सिटीज हैं, जो स्टेट यूनिवर्सिटीज हैं, वो ऐसे स्कूल्स में या ऐसे इंस्टीट्यूशंस में जो माइनॉरिटी के द्वारा एस्टैब्लिश किए गए हैं, उनमें दे कैनॉट इम्पोज, ठीक है, दे कैनॉट इम्पोज, दे कैनॉट, फिर से सुनिए, impose a particular medium of instruction और the minority institution. State universities cannot impose a particular medium. State universities cannot impose a particular medium of instruction of instructions.
कहने का मतलब यह है कि अगर मान लीजिए कोई माइनॉरिटी स्कूल, कोई माइनॉरिटी की कोई चीज है, तमिल स्कूल का ही एग्जांपल लेते हैं उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश सरकार उसको फोर्स नहीं कर सकती कि तुम हिंदी में भी पढ़ाओ। सिंपल बात है, क्योंकि भैया माइनॉरिटी ने वो एस्टेब्लिश किया, आर्टिकल 30 के अंदर उनके पास राइट है कि वो एस्टेब्लिश करें और एडमिनिस्टर करें एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन अपने हिसाब से। अब स्टेट यूनिवर्सिटी उसमें मीडियम ऑफ जो है, मीडियम ऑफ, uh, इंस्ट्रक्शन वो नहीं इंपोज कर सकती, ठीक है, तभी तो ये राइट दिया गया है, ठीक है, ताकि ऐसा ना हो पाए, ठीक है। और एक और बात, जब स्टेट ग्रांट दे रहा होगा, ग्रांटिंग एड, ग्रांटिंग एड मतलब स्टेट पैसा देता है ना, सरकार पैसा देती है एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस को, तो जो स्टेट है जब वो ग्रांट दे रहा होगा, ठीक है, एजुकेशन इंस्टीट्यूशन को, तो डिस्क्रिमिनेट नहीं करेगा। The state while granting aid shall not discriminate against minority, इधर लिख देता हूँ इंस्टीट्यूशन। अब सरकार पैसा दे रही है स्कूल्स कॉलेजेस को, तो क्या केवल इसलिए पैसा नहीं दोगे क्या क्योंकि ये माइनॉरिटी स्कूल है? डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकते ना, वो तो 15 में भी हमने पढ़ा, ठीक है, religion, race, caste, sex, place of birth में नहीं कर सकते। बस वैसा ही एग्जाम्पल यहाँ पर भी है कि भैया जब आप यूनिवर्सिटी को किसी पैसा दे रहे हो तो ये देख के मत दीजिएगा कि ये तो माइनॉरिटी की है, इसको नहीं देना चाहिए, नहीं, ऐसा नहीं देख सकते आप, ठीक है। तो ये सब था। इसके बाद आता है आर्टिकल, यहाँ पे खत्म हो गए आपके सारे फंडामेंटल राइट, कुछ बचे हैं वो एक्चुअली फंडामेंटल राइट के नेचर के नहीं है। देखिए आर्टिकल 31 आया था ना, इसके बाद आर्टिकल 31 तो हट गया है, repealed, repealed. Why repealed? Because it was right to property. Right to property has been repealed by the 44th constitutional amendment. By the 44th constitutional amendment. Don't confuse it with the 42nd. 42nd भी खूब आया होगा, ठीक है, 42nd से ही प्रियम्बल में कई चीजें ऐड हुई हैं, ठीक है, but this has been removed, ठीक है, right to property has been removed by the 44th constitutional amendment, ठीक है। अब आइए आर्टिकल 32 पे, बड़ा इंपॉर्टेंट, बड़ा इंपॉर्टेंट, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट। इसमें आती हैं रिट्स, ठीक है, रिट्स होती हैं चार तरीके की, हैबियस कॉर्पस, मैंडमस, quo warranto, ठीक है, habeas corpus, mandamus, quo warranto. फिर क्या आ जाती है इसमें? हाँ, प्रोहिबिशन और सर्शियोररी, पांच हैं रिट टोटल, ठीक है, सर्शियोररी, ठीक है। पहले एक बार ध्यान से अपनी नजर दौड़ाइए, बहुत ध्यान से, ठीक है, और इसको समझने की कोशिश करिए। पांच मतलब समझेंगे क्या, अभी मैं समझाऊंगा, पहले यहां पे नजर दौड़ाइए और देखिए, ठीक है, कि ये क्या है, ठीक है। अच्छा, इनको ये जो पार्ट, ये जो थर्टी सेकेंड आर्टिकल है कॉन्स्टिट्यूशन का, जिसको मतलब रिट मैंने लिख दिया है क्योंकि इसमें पांच रिट हैं, बट इसको एक्चुअली कहा जाता है right to constitutional remedies, right to constitutional remedies, ठीक है। अब रेमेडी क्यों है ये? देखिए, आपको फंडामेंटल राइट दे दिए गए थर्टी फर्स्ट तक। मान लीजिए कोई आपके फंडामेंटल राइट नहीं ही मानता है, छीन लेता है आपसे, कुछ गलत करता है जिससे आपका फंडामेंटल राइट का उल्लंघन हो जाए, तब आप क्या करेंगे? मान लो तुम्हारे पास है right to life and personal liberty, नहीं देती गवर्नमेंट, छीन लिया, जबरदस्ती अरेस्ट कर लिया प्रोटेस्ट करने के लिए फालतू में, क्या करोगे, कैसे अप्लाई करोगे? तो उसके लिए कॉन्स्टिट्यूशन के फंडामेंटल राइट्स को अप्लाई करने के लिए, आपको बचाने के लिए ये पांच चीजें बताई गई। ये रेमेडीज हैं, इलाज हैं, दवाई हैं, ये कॉन्स्टिट्यूशनल दवाइयां हैं, ये कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज हैं, ये आपको सही करने के लिए, आपको बचाने के लिए आपके फंडामेंटल राइट को, ठीक है। ये है हैबियस कॉर्पस पहली है, इसका लिटरल मतलब होता है टू हैव अ बॉडी, ये लैटिन में है, इसका लिटरल मीनिंग होता है to, to have a body. ये होती है इलीगल डिटेंशन के अगेंस्ट, आपको किसी ने जबरदस्ती अरेस्ट कर लिया है, पकड़ के रख लिया है, नहीं छोड़ रहा है, कोर्ट जाइए, अब बोलिए हैबियस कॉर्पस के रिट डालिए और बोलिए कि मेरे फ्रीडम को छीना जा रहा है, मुझे जबरदस्ती अरेस्ट करके रखा हुआ है, मेरे खिलाफ कोई सबूत नहीं है। क्यों दिया जाता है habeas corpus? Against protection against illegal detention, arrest and detention, illegal arrest and detention कर लीजिएगा उसको, ठीक है, ठीक है। अगला क्या है? मैंडेमस, ठीक है। ये ऑर्डर होता है कोर्ट का, काहे के लिए ऑर्डर होता है? Order to अथॉरिटी। मान लीजिए कोई सरकारी काम है, नहीं कर रहा है कोई, सड़क बनानी है या कुछ भी करना है, ठीक है, सरकार ने कह दिया है करना है, नहीं कर रही है, अपनी ड्यूटी नहीं फुलफिल कर रही है, अपनी ड्यूटी नहीं निभा रही है, क्या करोगे? मैंडमस की रिट लगाओगे, बोलोगे कोर्ट साहब, जज साहब, इनसे बोलिए इनकी ये ड्यूटी है लीगल, इसको करें ये, ठीक है। अच्छा, अगली है प्रोहिबिशन, नहीं अगली क्या है, कुओ वारंटो, ठीक है। अच्छा, इसमें काम नहीं कर रहा था मैंडमस में, अपनी राइटफुल ड्यूटी, अपनी राइटफुल ड्यूटी को कोई अथॉरिटी फुलफिल नहीं कर रही थी, तो उससे उसी राइटफुल ड्यूटी को फुलफिल कराने के लिए आपने मैंडमस की रिट लगाई, लगाई। कुओ वारंटो में आपने क्या किया? कुओ वारंटो में कोई अथॉरिटी एक्सीड कर जाती है अपनी अथॉरिटी, कोई अथॉरिटी है, सरकारी विभाग है, वो जा, वो ज्यादा कुछ कर देता है एक्स्ट्रा, घर वर तोड़वा देता है सड़क बनाते हुए आपका, या कुछ भी कर देता है जो वो नहीं कर सकता था लॉ में, मतलब पावर मान लो इतनी ही थी और उसने कर इतना दिया, तो जो एक्स्ट्रा उसने कर दिया उसको रोकने के लिए, एक्सेसिव अथॉरिटी को कर्ब करने के लिए, when, when, when a person acting for the state exceeds his authority, ठीक है, तो ठीक है, एक्सीड्स हिज अथॉरिटी, या फिर, या फिर क्वो वारंटो एक और चीज के लिए होता है कि व्हाट इज योर अथॉरिटी। मान लीजिए कोई आदमी है, सरकार का कोई ऑफिस है, कोई ऑफिस है गवर्नमेंट का, और वो कोई डिसीजन लेता है, ठीक है, किसी चीज पे, क्या वो उस डिसीजन को ले सकता था? Did he have that authority? तो उस क्वेश्चन को डिटरमाइन करने के लिए कुओ वारंटो की रिट लगती है, ठीक है। इसका अगर मैं आपको सिंपल भाषा में समझाऊं, ठीक है, the court restrains a person, court रोकती है किसी व्यक्ति को, the court restrains a person from acting in a public office which he is not entitled, ठीक है, ध्यान से सुनिए, बस इतना याद रखिए। क्या याद रखिए? कोर्ट रिस्ट्रेंट्स, रोकती है, ये शब्द याद रखिएगा, restrains a person from acting under authority to which he is not entitled.
ठीक है, किसी पब्लिक ऑफिस में कोई आदमी बैठा हुआ है, उसको वो चीज करने से रोकेगी कोर्ट और कहेगी कि तुम्हारे पास ये अथॉरिटी आई कैसे, तुम्हारे पास हिम्मत कैसे हुई ये काम करने की, तो वो होता है क्वो वारंटो। प्रोहिबिशन क्या होता है? मान लीजिए किसी कोर्ट में कोई मैटर चल रहा है, अभी ये कोर्ट है, इसमें केस चल रहा है, ठीक है, ये मान लीजिए डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है, डीसी लिख देता हूं, इसके ऊपर हाई कोर्ट आती है ना, हाई कोर्ट जब इसको कह देगी कि सुनो ये जो केस चल रहा है इसको तुरंत रोको, इस प्रोसीडिंग को तुरंत रोको, ये हाई कोर्ट है एचसी, इस, इस प्रोसीडिंग को तुरंत रोको, ठीक है, तो क्यों रोको? क्योंकि ये तुम्हारे ज्यूरिसडिक्शन में नहीं है, ये तुम्हारे ज्यूरिसडिक्शन में नहीं है। अब सुनिए ज्यूरिसडिक्शन का क्या मतलब होता है। ज्यूरिसडिक्शन का सिंपल भाषा में अगर मतलब समझाऊं तो मतलब होता है कि कोर्ट की अथॉरिटी किसी केस को सुनने की, क्या कोई कोर्ट किसी केस को सुन सकती है, इस क्वेश्चन का जवाब देता है ज्यूरिसडिक्शन। अथॉरिटी कोर्ट की कित-, कहां तक है, कितनी है। अब ये कुछ तरीके का हो सकता है, जैसे ये याद मत रखिएगा, बस समझाने के लिए बता रहा हूं। ये है टेरिटोरियल हो सकता है। टेरिटोरियल ज्यूरिसडिक्शन मतलब मान लो ये लखनऊ की डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है, मर्डर लखनऊ में होता है तो केस कहाँ चलेगा? लखनऊ की डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में। लखनऊ की डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है, मर्डर बिहार में होता है, दोनों रहने वाले बिहार के थे, तो क्या लखनऊ की डिस्ट्रिक्ट कोर्ट पटना के थे, तो क्या पटना की डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में चलेगा या लखनऊ की डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में चलेगा? लखनऊ के डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में नहीं चलेगा, पटना की डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में चलेगा। क्यों? क्योंकि पटना के डिस्ट्रिक्ट कोर्ट का टेरिटोरियल ज्यूरिसडिक्शन है, उसकी टेरिटरी में क्राइम हुआ है। दूसरा ये प्यूनिटिव ज्यूरिसडिक्शन हो सकता है कि कौन सी कोर्ट कितनी सजा दे सकती है, ठीक है, कौन सी कोर्ट कितनी सजा दे सकती है। अब जैसे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के नीचे भी कुछ कोर्ट होती हैं जिनको कहा जाता है मजिस्ट्रेट की court, court of magistrate, magistrate court यहां लिख देता हूं, ये मजिस्ट्रेट की कोर्ट है मान लो, ठीक है। अब मजिस्ट्रेट की कोर्ट में कोई मैटर चल रहा है, मजिस्ट्रेट डेथ पेनल्टी नहीं दे सकता, सजाए मौत नहीं दे सकता। तो अगर कोई ऐसा क्राइम है जिसमें सजा केवल दो ही है, उम्र कैद, लाइफ इंप्रिजनमेंट, ये भी नहीं दे सकता मजिस्ट्रेट। तो कोई ऐसा केस है जिसमें सजा केवल दो है, इंप्रिजनमेंट फॉर लाइफ यानी कि उम्र कैद, या फिर डेथ पेनल्टी, तो क्या मजिस्ट्रेट के कोर्ट में वो केस चल पाएगा? नहीं चल पाएगा, क्योंकि वो सजा दे ही नहीं सकता। तो ये होता है प्यूनिटिव ज्यूरिसडिक्शन। फिर हो सकता है पेक्यूनियरी ज्यूरिसडिक्शन, पैसे के आधार पे। कुछ मैटर अगर दस हजार रुपए तक के हैं, दस हजार रुपए तक के मैटर मजिस्ट्रेट चला सकता है, पचास हजार रुपए तक के चला सकता है। सुप्रीम कोर्ट कितने भी करोड़ों, दो दो सौ करोड़ के मैटर चलाती है तो वो उसका ज्यूरिसडिक्शन है। तो देखिए वापस आइए, प्रोहिबिशन पे आइए। प्रोहिबिशन क्या कहता है? Prohibition is a writ in which a higher court, a higher court stops the proceeding in a lower court. Lower court की प्रोसीडिंग को स्टॉप कर सकती है कोई हायर कोर्ट, ठीक है। क्यों? क्योंकि वो उसके ज्यूरिसडिक्शन में नहीं है, due to lack of jurisdiction, ठीक है।
सर्शियोरेरी भी बिल्कुल ऐसा ही है। सर्शियोरेरी थोड़ा थोड़ा मतलब एकदम एग्जैक्ट नहीं। सर्शियोरेरी में क्या है, मान लो फिर से आओ, ये कोर्ट है, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है, यहाँ मैटर चल रहा है, चल नहीं रहा है, मैटर चल गया, डिसीजन आ गया, डिसीजन आ गया। अब क्या कहता है सर्शियोरेरी का रिट की जो हायर कोर्ट है, जो हायर कोर्ट है वो इस डिसीजन को क्वॉश कर सकती है, कैंसिल कर सकती है। क्यों? क्योंकि लोअर कोर्ट के पास ज्यूरिसडिक्शन नहीं था या कोई एरर था, ठीक है। तो सर्शियोरेरी के रिट से लोअर कोर्ट का जो डिसीजन है उसको क्वॉश किया जा सकता है, ठीक है, या ट्रांसफर किया जा सकता है, ठीक है, ट्रांसफर किया जा सकता है आपके पास, ठीक है। तो प्रोहिबिशन में क्या है? प्रोहिबिशन में प्रोसीडिंग रोकता है कोई हायर कोर्ट किसी लोअर कोर्ट की। क्यों रोकता है? क्योंकि ज्यूरिसडिक्शन में कमी है, there is a lack in jurisdiction. शब्द सुनते की वर्ड पकड़िए, lack in jurisdiction. Prohibition stops, prohibition में, अ, proceeding stops due to lack of jurisdiction, prohibition. The decision is quashed or the case is transferred. The decision of a lower court is quashed or the case is transferred due to lack of jurisdiction, तब आएगा सर्शियोररी। तो प्रोहिबिशन तब तक जब तक केस चल रहा है, सर्शियोररी तब जब ऑर्डर आ गया कोर्ट का, लोअर कोर्ट का, ठीक है, ठीक है। आई होप आप समझ गए। आर्टिकल 32 को बी आर अंबेडकर ने सबसे इंपॉर्टेंट कहा था, मोस्ट इंपॉर्टेंट। क्यों? इसके बिना जो आपका कॉन्स्टिट्यूशन का फंडामेंटल राइट वाला चैप्टर है वो एक टूथलेस टाइगर की तरह हो जाएगा, बिना दांत वाले टाइगर की तरह, काट ही नहीं पाएगा, बस देखने में डरावना लगेगा। हालांकि मैं ये आर्ग्यू करूंगा कि टूथलेस टाइगर भी बड़ा खतरनाक हो सकता है, लेकिन खैर समझने के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट इसको किसने कहा था? बी आर अंबेडकर ने कहा था। ये बात याद रखिए, बी आर अंबेडकर ही हमारे कॉन्स्टिट्यूशन की ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन थे, ये भी याद रखिए। बी आर अंबेडकर ने 32 को मोस्ट इंपॉर्टेंट कहा था, कहा था कि इसके बिना कॉन्स्टिट्यूशन एक टूथलेस टाइगर बन जाएगा। क्यों? क्योंकि आर्टिकल 32 है right to constitutional remedy. Fundamental right को अगर आपको कोई छीनता है, चोट पहुंचाता है, तो एनफोर्स फंडामेंटल राइट इसी के थ्रू होगा, ठीक है। अब अगली क्लासेस में हम कॉन्स्टिट्यूशन के कुछ फीचर्स देख लेंगे, डीपीएसपी देख लेंगे और लोक, अ, जो लोकल सेल्फ गवर्नमेंट वाली चीजें हैं वो देख लेंगे। सिंपल, जल्दी हो जाएगा। Thank you.